हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे Chapter 5 CrPC, जिसका नाम है अरेस्ट ऑफ पर्सन। Section 41 से लेके 60 ए तक इसी के बारे में बात करता है, ठीक है। अब सबसे पहले जनरल मीनिंग बता दूं अरेस्ट का। अरेस्ट क्या होता है? पुलिस जो है वो किसी अक्यूज को गिरफ्तार करती है और उसके ऊपर कार्यवाही होती है। आगे का जो उसका प्लान था उसके बारे में छानबीन करना, उसका नाम अता पता किधर रहता है, उसके साथ क्राइम करने के वक्त कौन कौन मौजूद था और किन किन को नुकसान हुआ उस क्राइम से, वो सारी चीज़ें पुलिस का काम है ढूंढना, ठीक है। लेकिन ये चैप्टर जो है वो इतना बड़ा है कि सिर्फ इतने में ही नहीं आएगा, वो बहुत बड़ा चैप्टर है, ठीक है। तो आज हम सारे सेक्शन को सिंपल लैंग्वेज में मैं आपको समझाऊंगा, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं Section 41 क्या बोलता है। When police officer may arrest without warrant. अभी देखिए दोस्तों, वारंट क्या होता है? वारंट बेलेबल नॉन बेलेबल दोनों होते हैं, ठीक है। और कोर्ट जो है वो वारंट को इशू करती है। मगर कभी-कभी कोई क्राइम ऐसे होते हैं जहाँ पे पुलिस के पास वारंट का, बिना वारंट के पुलिस अरेस्ट कर सकती है, ठीक है। ऐसा कभी होता है जब भी कोई ऐसा क्राइम है जो पुलिस के सामने हुआ हो, पुलिस रास्ते में जा रही है, उसके नज़रों के सामने किसी अक्यूज ने क्राइम किया, तो ऐसे में पुलिस जो है वो विदाउट वारंट उस अक्यूज को गिरफ्तार कर सकती है, ठीक है। दूसरा है कि एक ऐसा अक्यूज है जिसके खिलाफ कंप्लेंट ऑलरेडी रजिस्टर की हो पुलिस स्टेशन में, ठीक है। अभी मैं कंप्लेनेंट हूँ, ठीक है, आप जो है वो अक्यूज है, मैंने आपके खिलाफ कंप्लेंट कर दिया पुलिस स्टेशन में, तो यहाँ पे क्या होगा, पुलिस आपको अरेस्ट कर सकती है, ठीक है। तीसरा, अब देखिए दोस्तों, अरेस्ट करने का क्या मतलब होता है, तो ये सेक्शन में दिया गया है 41 में, ठीक है। अरेस्ट करने का मतलब और फ़ायदा ये है कि अक्यूज जो है वो आगे क्राइम नहीं कर पाएगा क्योंकि वो जेल के अंदर होगा, ठीक है। दूसरा, अगर वो जेल के बाहर रहता है तो हो सकता है वो सबूत को मिटाने की कोशिश करे, या तो उसके खिलाफ जो विटनेस है उसको डरा धमका के चुप करा दे, ठीक है। ऐसा ना कर पाए इसलिए उसको अरेस्ट करना ज़रूरी है, ठीक है। चौथा, देखिए दोस्तों, अरेस्ट करने के साथ साथ पुलिस को और क्या करना पड़ता है। अरेस्ट करने के साथ साथ पुलिस को उसका नाम, अता पता, एड्रेस, कहाँ पे वो रहता है, क्या उसने किया, आगे का क्या प्लान है, वो सारी चीज़ें लिखनी पड़ती है अपनी डायरी में, ठीक है। और उसके बाद जो है वो क्रिमिनल कार्यवाही शुरू होती है, ठीक है। अब बात करते हैं ऐसा और, और कौन से व्यक्ति है जो अरेस्ट हो सकते हैं। अभी आपने बहुत बार देखा होगा कि कोई ऐसा व्यक्ति है जिसके पास इलीगल चीज़ें हैं, या तो चोरी का माल है समझो, ठीक है। अगर ऐसा माल किसी के पास से प्राप्त होता है तो वो भी अरेस्ट हो सकता है, ठीक है। अब पांचवा ऐसा व्यक्ति हो सकता है जो पुलिस जो है वो कार्यवाही कर रही है, ठीक है, लेकिन उसके काम में वो दखल दे रहा है, या तो पुलिस को रोकने की कोशिश कर रहा है इनडायरेक्टली डायरेक्टली जो भी है, ठीक है। तो ऐसे में भी पुलिस आपको अरेस्ट कर सकती है, ठीक है। तो बेसिकली ये मैंने सेक्शन का समरी बता दिया, आपको पूरा डायरेक्ट पढ़ने का ज़रूरत नहीं है। आप सिर्फ ये लॉजिक से एग्जाम में लिख डालते हो तो भी आपको अच्छे खासे मार्क्स मिल जाएंगे, ठीक है। दूसरा सेक्शन है 41A, ठीक है।
Notice of appearance before the police officer. देखिए दोस्तों, हर केस में अरेस्ट होना ज़रूरी नहीं है। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि आपके खिलाफ किसी ने कंप्लेंट फाइल की है मगर आप कोई बड़े, बहुत बड़े क्रिमिनल नहीं है, ठीक है, तो पुलिस क्या करेगी, आपको गिरफ्तार करके you know time बर्बाद नहीं करेगी। जब भी पुलिस को आपकी ज़रूरत पड़ेगी, पुलिस आपको नोटिस भेजेगी और आपको उस नोटिस में टाइम, अता पता, कौन से पुलिस स्टेशन में किसको मिलना है, सारी चीज़ें लिखी रहेगी, ठीक है। उस टाइम पे अगर आप जाते हो, उस चीज़ को आप फॉलो करते हो, पुलिस की बात मानते हो, उनकी रिस्पेक्ट रखते हो, तो आपके ऊपर अरेस्ट नहीं हो सकता। हाँ, अगर आप फॉलो नहीं कर रहे पुलिस की जो बात है उसको, या तो फिर आप पुलिस को बराबर कोऑपरेशन नहीं दे रहे हैं, समझो पुलिस ने आपको अपना नाम पूछा, आप झूठा नाम बता रहे हो या तो नाम ही नहीं दे रहे हो, तो हो सकता है आपके ऊपर अरेस्ट हो जाए, ठीक है। अब बात करते हैं सेक्शन 41 बी, अरेस्ट होने का क्या प्रोसीजर हो सकता है, ठीक है। सबसे पहले बात करते हैं तो अरेस्ट होने से पहले जो बंदा अरेस्ट हुआ है उसका नाम, अता पता, उसका प्रॉपर आइडेंटिटी वही होना चाहिए जो कंप्लेनेंट ने दिया था पुलिस को, ठीक है। मैं कंप्लेनेंट हूँ, मैंने बोला कि ये आदमी या ये जगह पे ये रूम नंबर पे रहता है, इसका नाम ये है, आप उसको अरेस्ट कर लो कर, ठीक है। तो सबसे पहले पुलिस आपके घर पे आएगी या तो आप, आप जिधर काम करते हो वहाँ पे आएगी, आपको अरेस्ट करेगी। सबसे पहले तो जानेगी कि आप कौन है, क्या है, ठीक है। दूसरा, मेमोरेंडम बनाना पड़ेगा पुलिस को, ठीक है। मेमोरेंडम मतलब क्या होता है, आपका पूरा सारी चीज़ें लिखेंगे, आपका नाम, एड्रेस, क्या आपने क्राइम किया, कौन से गुना पे आपको अरेस्ट किया, कौन से सेक्शन में डाला है, वगैरह वगैरह, ठीक है। ये पुलिस स्टेशन, पुलिस ऑफिसर से, आ, पुलिस ऊपर डिपेंड होता है। कोई कोई लोग का काम एकदम टिपिकल होता है, ठीक है, तो वो लोग सारी चीज़ें उसमें लिखते हैं। और वन विटनेस का सिग्नेचर लगेगा, या तो वो फैमिली मेम्बर भी हो सकता है आपकी फैमिली का, या तो दूसरा आपकी सोसाइटी में जो रिस्पेक्टेड मेंबर है समझो, ठीक है, जो रिस्पॉन्सिबल आदमी है, उसका भी सिग्नेचर पुलिस जो है वो ले सकती है, ठीक है। और उसमें अक्यूज़ का भी साइन रहेगा और वो अक्यूज़ वो एक्सेप्ट करेगा कि हाँ मैंने ये क्राइम किया है, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं तो बात करते हैं सेक्शन 41 सी के बारे में, ठीक है, जो बात करता है कंट्रोल रूम एट डिस्ट्रिक्ट। देखिए दोस्तों, कंट्रोल रूम जो है वो क्या होता है पता है? कोई अक्यूज़ अगर अरेस्ट होता है तो उसकी इन्फॉर्मेशन वो कंट्रोल रूम में मिल जाएगी आपको, ठीक है। अगर किसी पुलिस ऑफिसर है जिसके पास किसी अक्यूज़ की इन्फॉर्मेशन नहीं है तो कंट्रोल रूम से उस इन्फॉर्मेशन को प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं 41 डी के बारे में, ठीक है। 41 डी ये बोलता है कि right of arrested person to meet an advocate of his choice during the interrogation. अभी यहाँ पे क्या होता है दोस्तों, देखिए आप अगर एलएलबी स्टूडेंट है या फिर आप एडवोकेट है तो आपको पता ही होगा कि अपने आप को बचाने के लिए हर किसी को मौका दिया जाता है, चाहे वो प्लेंटिफ हो या डिफेंडेंट हो, ठीक है, चाहे वो कंप्लेनेंट हो या अक्यूज हो, ठीक है। तो यहाँ पे जो अक्यूज है देखो, बिना सबूत के या तो बिना प्रूफ किए आप किसी अक्यूज को पूरी ज़िंदगी जेल में नहीं रख सकते, ना ही आप उसको कोई सज़ा दे सकते। अभी कंप्लेनेंट का अपना खुद का वकील लाता है समझो, हालांकि गवर्नमेंट का जो वकील होता है पब्लिक प्रोसिक्यूटर वो लड़ता है केस, ठीक है, लेकिन अक्यूज के तरफ से भी कोई होना चाहिए ना, तो ही वो बराबर बैलेंस होएगा। तो यहाँ पे अक्यूज को भी अपना एडवोकेट रखने का पूरा हक है, ठीक है। एडवोकेट को, अक्यूज को एडवोकेट मिल भी सकता है पर्सनली, ठीक है, और वो सारी चीज़ें एक, एक नॉर्मल आदमी की तरह होती है। एडवोकेट वो नहीं सोचेगा कि अरे ये अक्यूज है तो मुझे उसके पास नहीं जाना चाहिए वगैरह, ठीक है। अक्यूज जो है उसका, उसके पास पूरा हक है कि वो अपनी एडवोकेट अपनी मर्जी का चुने और अपना केस जो है वो लड़े, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं Section 42 के बारे में, ठीक है। Arrest on refusal to give name and residence. When any person who in the presence of police officer has committed or has accused of committing a non-cognizable offence refuse on demand of such police, ठीक है। ये सेक्शन में क्या बोलते हैं कि अगर आपने कोई ऐसा क्राइम किया है जो आप, जिसमें आप विदाउट वारंट या तो बाय वारंट भी आप अगर, अगर आप अरेस्ट हो जाते हो समझो, ठीक है, और पुलिस आपको अरेस्ट करने के बाद खाली बिठा के तो रखेगी नहीं, ठीक है, आपके पास से सारी इन्फॉर्मेशन मांगेगी कि आप किधर रहते हो, क्या करते हो, आपका नाम क्या है वगैरह वगैरह, आपके साथ कौन कौन साथी मिले हुए हैं, वो इस वक्त कहाँ है, ठीक है। तो ऐसे में क्या होता है, अगर आप अपना नाम नहीं बताते हो या तो फिर झूठा नाम बताते हो, अगर आप एंड झूठा नाम बताने के बाद आप पकड़े गए तो आपको सज़ा मिल सकती है कोर्ट में, सज़ा कोर्ट देगी मगर आप अरेस्ट भी हो सकते हो, ठीक है। अब बात करते हैं Section 43 के बारे में। Section 43 बात करते हैं arrest by private person and procedure on such arrest. देखिए दोस्तों, हर टाइम पुलिस अपने पास सब मदद करने के लिए नहीं हो सकती है, ठीक है। कभी कभी ऐसा, अभी पुलिस भी इंसान ही है, ठीक है। समझो आपने फ़ोन किया पुलिस को, हालांकि वो आएंगे जितना हो सके उतना जल्दी, मगर कभी कभी ऐसा होता है कि हमारी सेल्फ डिफेंस हमको खुद करना पड़ता है, ऐसा बहुत बार होता है, ठीक है। अभी से जैसे रात का टाइम है या तो फिर एकदम सुबह सुबह है, ठीक है, दोपहर के टाइम पे क्या पब्लिक होती है तो आपके साथ कोई क्राइम शायद ना हो जाए, हो जाए, ठीक है, क्योंकि चोर को भी डर लगता है क्राइम करने में। लेकिन अगर आप प्राइवेट पर्सन है, जैसे नॉर्मल आदमी जो होते हैं प्राइवेट, ठीक है, और आपके साथ कोई जो अक्यूज़ है वो कोई चोट पहुंचा रहा है या तो फिर उसने नॉन बेलेबल या तो कॉग्निजेबल ऑफेंस करने का ट्राई करता है, तो आप उसको अरेस्ट भी कर सकते हैं। अरेस्ट मतलब आपको हथकड़ी नहीं पहनानी है, ठीक है। अरेस्ट का मतलब सिर्फ हथकड़ी पहनाना नहीं होता, अरेस्ट मतलब आप उसको कमरे में लॉक भी कर सकते हो, ठीक है। ऐसी कोई भी चीज़ जिससे आप अपने आप को प्रोटेक्ट कर पाओ, ठीक है, उसको आप कमरे में बंद कर दो जब तक पुलिस आती है तब तक, ठीक है। तो इसको बोलते हैं अरेस्ट बाय प्राइवेट पर्सन, कर सकते हो आप। अगर उसने कोई बड़ा क्राइम, नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस मतलब आ, आ, किसी की जान निकाल देना, ठीक है, इसको बोलते हैं कॉग्निजेबल, बड़ा ऑफेंस, ठीक है। छोटी छोटी चीज़ों के लिए आप किसी को अरेस्ट नहीं कर सकते, ठीक है, लेकिन बड़ा ऑफेंस होता है तो आपको अरेस्ट कर, कर सकते हो आप।
अब आगे बढ़ते हैं तो सेक्शन आता है 44 अरेस्ट बाय मैजिस्ट्रेट। देखिए दोस्तों, मैजिस्ट्रेट जो है वो एक, वो यू यू समझो कि एक क्रिमिनल केस लड़ने वाले जज होते हैं, ठीक है। <coughs> सॉरी, क्रिमिनल केसेस के ऊपर वो जजमेंट देते हैं, ठीक है। अगर कुछ ऐसा होता है, कोई अक्यूज है जिसने मैजिस्ट्रेट के सामने कोई क्राइम किया, ठीक है, तो हो सकता है मैजिस्ट्रेट उनको ऑर्डर दे दे कि इसको अरेस्ट करो, और जो को पुलिस होती है उसको अरेस्ट करके कोर्ट में लेके आएगी, ठीक है। इसको बोलते हैं arrest by magistrate. Protection of members of the arm force from arrest, ठीक है। सेक्शन 45 ये बोलता है protection of member of arm force from arrest. देखिए दोस्तों, आर्मी में जो लोग होते हैं वो बेसिकली कानूनी लोग होते हैं, जैसे पुलिस वाले हैं, ठीक है, मिलिट्री वाले हैं, आर्मी है, ठीक है। अभी ऐसे लोगों को प्रोटेक्शन मिलता है जनरली अरेस्ट से, ठीक है। हालांकि अगर उनको कुछ जज को अगर उनका काम पड़ा कोर्ट में एज अ विटनेस या तो फिर कोई केस की कार्यवाही आगे बढ़ानी है वगैरह वगैरह, तो ऐसे में क्या होता है, अगर उन लोगों को कोर्ट में बुलाया जाता है, ठीक है, लेकिन अरेस्ट नहीं किया जाता, ऐसा एक रूल है, ठीक है। सेक्शन 46 बोलता है अरेस्ट को कैसे, अरेस्ट how made, मतलब अरेस्ट कैसे किया जाता है। In making an arrest the police officer और other person making the same actually touch और confine the body of the person to be arrested unless they there be a submission to the custody by word और एक्शन। अभी अरेस्ट कैसे होता है, आपने बहुत सारी मूवीज़ में देखा होगा या तो कभी-कभी प्रैक्टिकली भी देखा होगा, किसी को पुलिस किसी को अरेस्ट कर रही है, हो सकता है फोर्स भी लगाना पड़े, ठीक है। अगर कोई लेडी है उसको अरेस्ट करना है तो लेडी पुलिस ऑफिसर होगी, जेंट्स के लिए तो जेंट्स ही होते हैं, ठीक है। अगर आदमी जो है वो अक्यूज है, वो सामने से सरेंडर करता है तो उसमें फोर्स की ज़रूरत ना भी पड़े, ठीक है। लेकिन अगर कोई you know कॉर्पोरेट नहीं कर रहा पुलिस को, तो पुलिस को ज़बरदस्ती भी करनी पड़ती है, ठीक है। ये सेक्शंस काफ़ी ईजी है दोस्तों, मैं आपको समरी से समझा रहा हूँ, ठीक है। मैं एक एक वर्ड पढ़ूंगा तो आपको ऐसा लगा कि मैं रीड कर रहा हूँ, वो तो आप भी कर सकते हो, ठीक है। मैं इसलिए इतना सिंपल बोल रहा हूँ कि आपको वो क्लिक रहे और आप उसको एग्जाम में कंटिन्यू कर पाए, ठीक है। अब बात करते हैं सेक्शन 47 के बारे में, search of place entered by person sought to be arrest, ठीक है। If any person acting under a warrant of arrest और any police officer having authority to arrest has reason to believe that the person to be arrested has entered into or within any place any residing in or being in the charge of such place shall be dem-, uh, demand of such person acting of as force as such police officer allow him to free there to afford all reasonable facilities to search therein. अभी देखिए दोस्तों, <coughs> इसमें क्या होता है, अगर समझो किसी पर्सन के खिलाफ वारंट निकला है या तो वारंट नहीं भी निकला, तो पुलिस के पास ऐसा हक होता है कि वो जो जगह है जहाँ पे क्राइम हुआ उस जगह को वो सर्च कर सके, वहाँ से सबूत उठा सके, ठीक है। अगर मर्डर हुआ है तो चाकू रहेगा, बंदूक रहेगी समझो, है ना, फिंगरप्रिंट के निशान रहेंगे। तो वहाँ पे कैसा होता है, आपको सारी फैसिलिटी करके जाना पड़ता है। जो फॉरेंसिक डिपार्टमेंट होता है वहाँ से किसी को आपको लेके जाना पड़ेगा, क्योंकि फिंगरप्रिंट को निकालना इतना आसान नहीं होता, ठीक है। अभी समझो ये बंदूक है, बंदूक का जो नीचे का जो हैंडल होता है पकड़ने का, उसमें फिंगरप्रिंट हो सकते हैं, तो आप गन उठा के फॉरेंसिक वाले को दे सकते हो। कभी कभी ऐसा होता है ज़मीन के ऊपर फिंगरप्रिंट के निशान है, तो आप क्या करोगे, आपको फॉरेंसिक वाले को ही लेके आना पड़ेगा। वही जो अपना जो साधन है वो लेके आएंगे, वो सारी चीज़ें उठा के लेके जाएंगे। फिर जो प्रूफ जमा होता है उसके वो हिसाब से अक्यूज को वो अरेस्ट करेंगे, ठीक है। लेकिन कभी-कभी ऐसा भी होता है कि अगर कोई ऐसी जगह है जहाँ पे क्राइम हुआ है, समझो वो घर है फॉर एग्जांपल, उस घर में कोई फीमेल रहती है, कोई लेडी रहती है वहाँ पे, तो पुलिस ऑफिसर को उस लेडी को नोटिस देनी पड़ेगी, ठीक है, कि आप अपने आप को बाहर कर दीजिए ताकि हम अंदर आ सके और छानबीन कर सके, ठीक है। और वो लेडी जो है वो उस बात को मान लेती है। उसके बाद पुलिस जो है वो अंदर की जो कार्रवाई है, जो लीगल कार्रवाई होती है रिसर्च की, इन्वेस्टिगेशन की, वो कर सके, ठीक है। Any police officer or other person authorized to make arrest may break open any outer or inner door to window or any house place. अब यहाँ पे क्या लिखा है दोस्तों, देखिए दोस्तों, कभी-कभी क्या होता है, घर का मेन दरवाज़ा खुला है तो इसका मतलब ये नहीं है कि अंदर के सारे दरवाजे खुले हो, ठीक है। कोई कोई घर इतने बड़े होते हैं, पाँच-पाँच कमरे रहते हैं अंदर। अभी पुलिस को ऐसा लगा कि किसी पांच में से किसी एक कमरे में अक्यूज छुपा हुआ है तो वो दरवाज़ा तोड़ के अंदर भी जा सकते हो, ठीक है। अगर वो अक्यूज जो वो सामने से गिरफ्तार हो जाता है तो ये सब करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, जाहिर सी बात है, ठीक है। अगर वो नहीं होता तो पुलिस को फोर्स ज़बरदस्ती भी करना पड़ता है, ठीक है। सेक्शन 49 बोलता है no unnecessary restraint, sorry section 48, pursuit of offender into other jurisdiction. Police officer may for the purpose of arresting without warrant any person whom he is authorized to arrest pursue such person into any place in India, ठीक है। अब बात करते हैं section 49, no unnecessary restraint. The person arrested shall not be subjected to subject to more restraint than necessary to prevent his escape. अभी किसी पर्सन को आप अरेस्ट करते हो, उसको जेल में डालते हैं, ठीक है। अभी यहाँ पे क्या होता है, अगर उसकी कार्यवाही खत्म हो गई है और उसने कोई बड़ा क्राइम नहीं किया है और पुलिस का इन्वेस्टिगेशन भी खत्म हो गया है, तो उसको आप जुडिशियल कस्टडी दे सकते हो, या तो फिर आप बेल्स के भी छुड़ा सकते हो, ठीक है। आपको ऐसा ज़रूर नहीं कि आपको अरेस्ट कर लिया तो आपको रखेंगे ही 50 दिन तक, ठीक है। हाँ, अगर आपने बड़ा क्राइम किया है, आप इन्फॉर्मेशन दे नहीं रहे पुलिस को, तो हो सकता है पुलिस जो है वो रिमांड मांगे मजिस्ट्रेट से, ठीक है, और मजिस्ट्रेट ने रिमांड दे दिया तो आप पुलिस कस्टडी में ही रहोगे।
ठीक है। अगर इन्वेस्टिगेशन अगर हो जाता है पूरा तो पुलिस आपको जो है वो छोड़ सकती है, या तो बेल भी दे सकती है या तो मजिस्ट्रेट के अंडर जुडिशियल कस्टडी बोलते हैं, ठीक है, जुडिशियल कस्टडी भी दे सकती है, ठीक है। सेक्शन 50 जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसके ऊपर शॉर्ट नोट पूछी जाती है और ये अक्यूज का हक है, ठीक है। Person arrested to be informed of ground of arrest and of right to be right to bail. अभी कोई बंदा अरेस्ट होता है समझो, हालांकि वो भले वो अक्यूज है, मगर उसका हक बनता है कि उसको पता रहे कि उसको किस बात पे अरेस्ट किया है, ठीक है। और उसके पास ये भी एक हक होता है कि वो बेल के लिए अप्लाई करे, रिजेक्ट होएगा नहीं होएगा वो कोर्ट के ऊपर है, मगर बेल जो है वो उसका हक है, जो कोर्ट में वो बेल अप्लाई कर सकता है और आगे वो उसका जो रिस्पेक्टिव प्रोसीडिंग है उसको वो फॉलो कर सकता है। मगर अगर कोई अक्यूज जो है वो पुलिस को पूछता है कि उसको क्यों अरेस्ट किया, तो पुलिस को ये बताना पड़ेगा कि वो अरेस्ट किसके वजह से हुआ है, कौन सा उसने क्राइम किया है, अगर क्राइम नहीं किया तो उसके ऊपर क्या शक है, ठीक है। कभी कभी क्या होता है, पुलिस जो है वो किसी एक जगह पे छानबीन करने जाती है, वहाँ पे पचास लोग होते हैं। अब इसमें ऐसा होता है कि पचास में से सिर्फ चालीस लोग ही अक्यूज है, दस इनोसेंट है, तो दस इनोसेंट को भी अरेस्ट करके लेके जाती है पुलिस। बाद में धीरे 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 पूछताछ करने के बाद वो दस को छोड़ देती है और वो जो चालीस जो मेन अक्यूज है उसके ऊपर कार्रवाई होती है, ठीक है। अब बात करते हैं section fifty A, obligation of person making arrest to inform about the arrest etcetera to the nominated person. अब बात करते हैं ये सेक्शन के बारे में, तो यहाँ पे क्या होता है, जो पुलिस ऑफिसर है जब किसी अक्यूज को अरेस्ट करता है, ठीक है, तो ये पुलिस ऑफिसर का ड्यूटी बनता है कि वो जो अक्यूज है उसके फैमिली मेम्बर को या तो उसके रिलेटिव को या तो उसके फ्रेंड को बताए कि आपका दोस्त या तो फिर आपका बेटा या तो फिर आपके जो रिलेटिव है उसको अरेस्ट कर लिया गया है ये ये रीज़न की वजह से, ठीक है। अब दूसरा पॉइंट ये बोलता है कि पुलिस का ये और एक ड्यूटी है कि वो अक्यूज को बताए कि उसके हक क्या है, ठीक है, जैसे बेल लेना, एडवोकेट को अपनी अपनी पसंद का एडवोकेट को सिलेक्ट करना वगैरह वगैरह, ठीक है। तो यही चीज़ इस सेक्शन में लिखी हुई है। सेक्शन 51 बोलता है search of arrested person. Whenever a person is arrested by a police officer under warrant which does not provide for the taking of bail or under warrant which provides for taking of a bail but the person arrested cannot furnish bail, and whenever a person is arrested without warrant or by a private person under warrant cannot be uh, legally be admitted to bail or is unable to furnish bail, ठीक है। अब यहाँ सेक्शन 51 में सर्च ऑफ अरेस्टेड पर्सन मतलब क्या, अभी आदमी ऑलरेडी अरेस्ट हो चुके हो, हो गया है, ठीक है, उसका सर्च मतलब क्या, उसके अब जेब चेक करेंगे, उसके आ, उसने क्या कपड़े पहने, कपड़े के अंदर कितने जेब है, उसमें क्या क्या छुपा के रखा है वगैरह वगैरह, सारी चीज़ें पुलिस जो है वो सर्च कर सकती है, ठीक है। अगर कोई फीमेल है उसको अरेस्ट किया गया है तो उसको कोई फीमेल ऑफिसर ही सर्च कर सकती है, ठीक है, जेंट्स टच नहीं कर सकते लेडीज़ को, ठीक है, ये बात आप ध्यान में रखिए।
सेक्शन 52 बोलते हैं power to seize offensive weapon. अभी देखिए दोस्तों, कभी-कभी कोई बड़े क्रिमिनल होते हैं, ठीक है, हो सकता है कि वो आतंकवादी भी हो, तो अभी आतंकवादी के पास तो बहुत खतरनाक हथियार होते हैं, बंदूक होती है, चाकू हो सकता है, बॉम्ब हो सकता है, छोटा बड़ा जो भी है। तो पुलिस के पास हक होता है कि वो सारी चीज़ को सीज करके अपने पास रखे, ठीक है। बाद में वो जो बॉम्ब है उसका क्या करना है वो पुलिस आगे देखेगी, मगर तब तक तो अक्यूज उसको यूज़ नहीं कर पाए, ठीक है। अक्यूज को रिस्ट्रेन करना ही पुलिस का काम है, ठीक है। अगर अक्यूज नहीं मानता उस चीज़ को फिर फोर्स कर सकती है पुलिस। हालांकि जब तक अक्यूज पुलिस के हाथ में है तब तक वो जो खतरनाक वेपन है जैसे बंदूक है, ठीक है, अभी अक्यूज को समझो जेल में लेके गए तो अक्यूज के हाथ में बंदूक दे नहीं सकते हम, अक्यूज को हथियार से अलग करना पड़ता है, ठीक है। सेक्शन 53 बोलता है examination of accused by medical practitioner at the request of the police officer. कभी कभी क्या होता है, कोई ऐसे केसेस होते हैं जहाँ पे मेडिकल एविडेंस होना ज़रूरी है, जैसे मारपीट हो गया, आ, किसी ने किसी को जहर खिला के मार डाला, या तो फिर किसी you know किसी फीमेल के साथ कुछ गलत हो गया समझो। <coughs> तो ऐसे में क्या होता है, मेडिकल प्रैक्टिशनर जो होता है, पुलिस ऑफिसर रिक्वेस्ट कर सकते हैं मेडिकल प्रैक्टिशनर के एविडेंस के लिए, और फिर जो है वो पुलिस जो है वो आगे उसकी कार्यवाही कर सकती है, ठीक है। अगर कोई लेडी है, उसको कोई तकलीफ हुई है समझो, किसी अक्यूज ने उसके साथ कुछ कर दिया, तो उसके लिए लेडी प्रैक्टिस मेडिकल जो डॉक्टर होती है, जो नर्स होती है, वो लोग उसके लिए रहेंगे, ठीक है। जेंट्स डॉक्टर उसमें काम नहीं आते हैं। एग्जामिनेशन में क्या हो सकता है, अगर समझो ब्लड हो गया, कभी कभी ऐसा होता है कि मर्डर हो गया, अक्यूज का बाल नीचे गिरा है, तो आपने बहुत बार देखा होगा कि फॉरेंसिक वाले बाल के बाल के ऊपर से डीएनए डीएनए से भी अक्यूज को पकड़ सकते हैं, ठीक है। पसीना होता है, आप आप हाथापाई करते हो तो आपका बॉडी गर्म होगा, पसीना गिर गया ज़मीन पे, तो उसके ऊपर से भी आप आदमी का पता लगा सकते हो, ठीक है। फिंगर नाखून, अगर आपने हाथापाई की, आपने अपना नाखून दूसरे के स्किन पे ऐसा मार दिया तो आपके नाखून में उसके चमड़ी आ जाएगी, ठीक है। या तो आपने आपके नाखून के निशान उसके चेहरे पे या तो उसके बॉडी पे आ जाएंगे। तो ऐसे भी बहुत सारे मेडिकल के एविडेंस जो है वो पुलिस को रिक्वायरमेंट होती है, यहाँ तक कि एडवोकेट को भी रिक्वायरमेंट होती है, और उसके ऊपर ही फिर जजमेंट जो है वो पास होता है, ठीक है। अब बात करते हैं सेक्शन 53 ए के बारे में। Examination of a person accused of rape by medical practitioner, ठीक है। अभी देखिए दोस्तों क्या होता है, कभी-कभी कोई फीमेल होती है उसके साथ कुछ गलत हो जाता है समझो, ठीक है। अभी यहाँ पे जो डॉक्टर होते हैं वो लेडी डॉक्टर होंगी, जाहिर सी बात है, ठीक है, क्योंकि डिग्निटी मेंटेन करना ज़रूरी है, ठीक है। फीमेल को दूसरी फीमेल के साथ बात करने में एक कंफर्ट मिलता है, ठीक है, मेल डॉक्टर के साथ इतना कंफर्ट नहीं रहता, ठीक है। तो ये सारी बात आप खुद भी समझ सकते हो कि मैं क्या बोल रहा हूँ यहाँ पे।
और यहाँ पे सारी चीज़ें वो चेक कर सकते हैं। अगर कोई फीमेल डॉक्टर है वो दूसरी फीमेल की सारी चीज़ें चेक कर सकती है, ठीक है, क्या क्या हुआ था, कैसे हुआ था वगैरह वगैरह, ठीक है। तो अगर कोई बड़ा क्राइम होता है जिस जैसे ये सेक्शन 53 ए बोलता है, तो ऐसे में लेडी डॉक्टर जो होती है वो सारी चीज़ें कर सकती है, ठीक है। और उसके ऊपर जो सबूत होते हैं वो जमा करके फिर कोर्ट में कार्यवाही आगे बढ़ती है, ठीक है। अब बात करते हैं the registered medical practitioner conducting the such examination shall without delay examine a person and prepare a report. अभी वो रिपोर्ट प्रिपेयर करेंगी, जो लेडी डॉक्टर होंगी समझो, वो एक रिपोर्ट प्रिपेयर करती है, उसमें क्या रिपोर्ट में रहेगा, नाम, उसका उम्र क्या होगा, कहाँ कहाँ डैमेज हुआ है वगैरह वगैरह, ठीक है। और उस क्राइम के बाद उसके ऊपर क्या असर हुआ, ठीक है, वो सारी चीज़ें लेडी प्रैक्टिशनर जो है वो बता बनाती है, ठीक है। सेक्शन 54 बोलता है examination of arrested person by medical officer. When any person is arrested shall be examined by medical officer in service of central or state government, and in case the medical officer is not available by registered medical practitioner soon after of the arrest made, provided that where, uh, where the arrested person is a female, the examination should be conducted only by a female medical practitioner. मतलब जो लेडी डॉक्टर होंगी वही किसी दूसरी लेडीज़ को चेक कर सकती है, ठीक है। उसके बहुत सारे रीज़न है दोस्तों, क्योंकि कैसा होता है अगर कोई मेल डॉक्टर रहेगा तो हो सकता है वो लड़की खुल के बात ना कर पाए कि क्या हुआ था। लेडीज़ के सामने लेडीज़ रहती है तो क्या थोड़ा कंफर्ट रहता है, ठीक है। अब बात करते हैं सेक्शन 54 ए के बारे में, identification of a person arrested. When a person is arrested on a charge of a committing an offence and his identification by any other person or person is considered necessary for the purpose of investigation of such offence, the court having jurisdiction may, on request of the officer in charge of the police station, direct the person to so arrest to subject himself to identification by any person or person in such manner and court may deem fit. अब यहाँ पे क्या होता है, पर्सन जब अरेस्ट होता है तो आगे की कार्यवाही करने के लिए उसका आइडेंटिफिकेशन होना ज़रूरी है। तो इसमें क्या होता है, कोर्ट के ऊपर डिपेंड होता है कि उसको क्या मेथड अपनाने हैं, ठीक है। उसका डॉक्यूमेंट चेक करेंगे, उसके फैमिली मेम्बर को बुला सकते हैं समझो, या तो फिर उसके रिलेटिव है, ठीक है, या तो फिर ऐसा कोई आदमी जिसको जो अक्यूज़ को जानता है, ठीक है। बहुत सारे तरीके हैं अक्यूज़ का नाम अता पता ढूंढने में, ठीक है। तो सारी चीज़ें आप जो है वो कर सकते हैं, मतलब कोर्ट कर सकती है, ठीक है। Section 55 procedure when police officer depute subordinate to arrest without warrant. अभी यहाँ पे क्या होता है हम समझेंगे।
अभी ये सेक्शन में क्या लिखा है, section 55 procedure when police officer depute subordinate subordinate to arrest the person. अभी यहाँ पे क्या होता है, अभी देखिए, अभी मैं समझो मैं सीनियर पुलिस ऑफिसर हूँ फॉर एग्जांपल, ठीक है। अभी मेरे को बहुत सारे काम है, मैं पूरा स्टेशन पुलिस स्टेशन में ही संभालता हूँ, तो मैं क्या करूँगा, मेरे जूनियर को भेज दूंगा अरेस्ट करने के लिए। तो अभी यहाँ पे मेरा ड्यूटी क्या है, मैं अपने जूनियर ऑफिसर को सारी इन्फॉर्मेशन दूँ कि उसको पता चले कि अक्यूज कौन है, ठीक है। अभी वो नाम हो गया, एड्रेस हो गया, ठीक है, उसका हुलिया कैसा दिखता है, काला है, गोरा है, लंबा है, छोटा है, कैसा है, सारी चीज़ें उसको मुझे बतानी पड़ेगी। तो बस यही सेक्शन इसी के बारे में बात करता है, ठीक है। Section 55 A, health and safety of the arrested person, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सेक्शन है दोस्तों। इस it shall be the duty of the person having the custody of the accused to take all reasonable care for health and safety of the accused. अभी पुलिस ऑफिसर जब अरेस्ट करती है तो पुलिस ऑफिसर का वो ड्यूटी बनता है कि वो जो अक्यूज है उसका हेल्थ जो है वो अच्छा रहे। कभी कभी होता है कि कस्टडी में आदमी मर जाता है, मरने के बहुत सारे कारण होते हैं, या तो बहुत मारा पिटाई हुई पुलिस की तरफ से, या तो फिर वो आदमी पहले से ही कमज़ोर है, यू नो हार्ट का मरीज़ होता है, या तो फिर ज़्यादा ब्लड प्रेशर बढ़ने की वजह से यू नो हार्ट अटैक आ गया, बहुत सारी चीज़ें हो सकती है। तो जितना हो सके उतना संभाल के पुलिस वाले को काम आगे बढ़ाना पड़ता है, ठीक है। Section 56, person arrested to be taken before the magistrate और officer in charge of the police station, ठीक है। अब a police officer making arrest without warrant shall with, without unnecessary delay the subject to the provision herein contained <coughs> take or send the person arrested before magistrate having jurisdiction, ठीक है। अभी देखिए पुलिस जो है वो अरेस्ट कर सकती है, अब आगे की कार्यवाही जो है वो जज ही करते हैं ना, जज मतलब यहाँ पे मैजिस्ट्रेट, मैजिस्ट्रेट जो है वो क्रिमिनल केस को सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो पुलिस ऑफिसर का वो काम होता है कि वो अरेस्टेड पर्सन को within reasonable time without any unnecessary delay उसको अपीयर करे जज के सामने, मैजिस्ट्रेट के सामने, ठीक है। हालांकि एक और एक रूल है जहाँ पे पुलिस को अरेस्ट के बाद 24 घंटे के अंदर अंदर मैजिस्ट्रेट के सामने पेश किया जाता है, ठीक है। सेक्शन 57, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। Person arrested not to be detain more than 24 hours, जैसे मैंने आपको अभी बताया, ठीक है। अभी समझो पुलिस ने आपको अरेस्ट किया, ठीक है, अरेस्ट होने के बाद 24 घंटे के अंदर अंदर आपको पुलिस ऑफिसर मैजिस्ट्रेट के सामने लेके जाएगी, ठीक है। अरेस्ट करने के बाद पुलिस आपको बहुत सारे सवाल पूछेंगे, नाम पूछेंगे, आपने क्या क्राइम किया वगैरह वगैरह, आगे का क्या प्लान है, ठीक है। लेकिन कभी कभी पुलिस को आपसे सेटिस्फाई नहीं होती, पुलिस को लगता है कि आपने बहुत बड़ा क्राइम किया है और आप छुपा रहे हो उस क्राइम को, तो पुलिस क्या करेगी, आपको 24 घंटे के अंदर अंदर मैजिस्ट्रेट के सामने लेके जाएगी और मैजिस्ट्रेट को रिक्वेस्ट करेंगे कि हमको रिमांड चाहिए। रिमांड मतलब आपको पुलिस लंबे समय तक रखेगी, 14 दिन तक, ठीक है, दस बारह, तो डिपेंड रहता है कितना रिमांड मिला, ठीक है।
अगर समझो पुलिस को ऐसा लगा कि हाँ आपने सारी चीज़ें बता दी है, तो वो 24 घंटे के अंदर अंदर आपको मजिस्ट्रेट के सामने अपीयर करेगी और मजिस्ट्रेट जो है वो जुडिशियल कस्टडी में आपको डाल देगा। जुडिशियल कस्टडी मतलब जो जज की कस्टडी होती है उसमें, और पुलिस कस्टडी मतलब जहाँ पे इन्वेस्टिगेशन होगा पुलिस के द्वारा, ठीक है। दो अलग अलग चीज़ें, इसमें कंफ्यूज मत होना। Section 58, police to report apprehension. Officer in charge of the police station shall report to the district magistrate और if he so direct to the sub divisional magistrate in case the person arrested without warrant within the uh, limit of the respective. अभी देखिए दोस्तों क्या होता है, जैसे ही कोई क्राइम होता है और पर्सन को पुलिस अरेस्ट करती है समझो, तो पुलिस का काम होता है कि वो मजिस्ट्रेट को बताए, ठीक है। अगर नहीं बताते हैं तो पुलिस जो है उसको रीजनेबल रीज़न देना पड़ेगा कि वो क्यों नहीं बता पाए टाइम पे वगैरह वगैरह, ठीक है। क्योंकि कानून का मतलब यही है कि आप किसी इनोसेंट को अरेस्ट नहीं कर सकते, ठीक है। अगर सामने वाला अक्यूज है और आप कार्रवाई कर रहे हो, थोड़ा आगे पीछे हो गया तो एक बार पुलिस जो जज है वो चला भी लेते हैं, मगर कोई आदमी इनोसेंट है समझो, उसको 24 घंटे में प्रोड्यूस नहीं किया कोर्ट में, तो हो सकता है पुलिस के ऊपर भी कार्रवाई करे जज, ठीक है, या तो गुस्सा होकर डांट भी दे, ठीक है। अब बात करते हैं सेक्शन 59 के बारे में। Discharge of a person apprehended. No person who is the been arrested by police officer shall be discharged except on his own bond or bail or under the special order of the magistrate, ठीक है। अभी डिस्चार्ज मतलब क्या, डिस्चार्ज का मतलब क्या होता है, आप छूट जाए, ठीक है। अब आप ऐसे ही नहीं छूट सकते, आपको जो पुलिस है वो छोड़ सकती है, मगर आपको बेल लेना पड़ेगा, ठीक है, सिक्योरिटी पे करनी पड़ेगी, उसके बाद ही आप छूट सकते हैं, ठीक है। Section 60, power on escape to pursue and retake. If a person in a lawful custody escape or is rescued, the person from whom the custody he escaped or was rescued and may immediately pursue the arrest, arrest him in any place in India. अभी देखिए दोस्तों, कभी कभी कोई बड़ा कोई मुजरिम होता है, उसके बहुत सारे कॉन्टैक्ट होते हैं, ठीक है। वो अपना कॉन्टैक्ट लगा के जेल में से बाहर आने का ट्राई करेगा और भागने की कोशिश करेगा, ठीक है। लेकिन वो आदमी भागने के बाद कि इंडिया में किधर भी मिला तो उसको फिर से पुलिस अरेस्ट कर सकती है, ठीक है। अब बात करते हैं सेक्शन 60 ए के बारे में। Arrest to be made strictly according to the code. No arrest shall be made except in accordance with the provision of this code. अभी ये सेक्शन बहुत ही ईजी है दोस्तों। अरेस्ट आप किसी को ऐसे ही नहीं कर सकते, ठीक है, जो प्रोविजन बोलता है उसको ही अरेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। अभी मैं इस वीडियो के समरी बता दूं आपको, ठीक है। पुलिस अरेस्ट क्यों करेगी? एक तो आप आगे क्राइम ना कर पाओ, दूसरा आप विटनेस के साथ छेड़छाड़ ना कर सको, तीसरा आप आपके पास से कोई इन्फॉर्मेशन लेनी है पुलिस को आगे के क्राइम के बारे में, ठीक है। उसी, उसके बाद पुलिस क्या कर सकती है, सिर्फ अरेस्ट ही कर सकती है? नहीं, इस चैप्टर में पुलिस के पास और भी बहुत सारे पावर है। जैसे जो क्राइम प्लेस है जहाँ पे क्राइम हुआ, हो सकता है वो किसी का घर भी हो तो घर के अंदर भी छानबीन कर सकती है। अगर उस घर में कोई लेडी रहती है तो उसको बाहर बुला देंगे और पुलिस ऑफिसर है वो घर के अंदर तलाशी लेंगे, ठीक है। अगर किसी आ, अगर कोई फीमेल है तो उसका जो चेकिंग है, अगर आप जैसे अक्यूज अरेस्ट होता है तो उसके जेब सब चेक करते हैं कि क्या हथियार है वगैरह। अगर कोई लेडी को अरेस्ट किया तो लेडी ऑफिसर चेक करेगी, ठीक है। अब अरेस्ट करने के बाद 24 घंटे के अंदर आपको मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया जाएगा, ठीक है। अगर समझो पुलिस आपको अरेस्ट करती है और आपने सारी चीज़ें फटाफट बता दी कि हाँ मैंने इतना इतना किया है, उससे आगे मैंने कुछ नहीं किया, अगर पुलिस को सच लगता है कि आप सच बोल रहे हो तो पुलिस आपको जो है वो रिमांड के लिए अप्लाई नहीं करेगी, आपको 24 घंटे के अंदर सिर्फ मजिस्ट्रेट के सामने अपीयर करेगी, मजिस्ट्रेट आपको उसकी कस्टडी में ले लेगा, ठीक है, जिसको बोलते हैं जुडिशियल कस्टडी। लेकिन अगर आप जो है वो पुलिस को बराबर जवाब नहीं दे रहे या तो फिर आपने बड़ा क्राइम किया है, पुलिस को ऐसा लगता है कि आप कोई चीज़ छुपा रहे हो, ठीक है, तो हो सकता है पुलिस रिमांड के लिए अप्लाई करेगी। अगर रिमांड मिल गई तो आप फिर से चौदह दिन मैक्सिमम पुलिस के अंदर रहोगे, फिर से आपके ऊपर पूछताछ चालू रहेगी, ठीक है। अगर ये वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।